जय हिंद प्यारे साथियों, नमस्कार। मैं अविनाश आप सबों के लिए लेकर आया हूं आज फिर से एक बड़ा ही महत्वपूर्ण न्यूज दोस्तों। जी हां, आज का जो न्यूज है वह है Telegram मैसेजिंग सर्विसेज को लेकर के। भारत में जो भी लोग Telegram मैसेजिंग सर्विसेज में फिल्म, एजुकेशन सर्विसेज आदि का आनंद ले रहे थे, उनके लिए एक बहुत ही निराशाजनक खबर ये सामने आ रही है कि भारत में Telegram को बैन करने की प्रक्रिया चल रही है। जी हां दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विचार कर रही है कि क्या भारत में Telegram को बैन किया जाए और आखिर इसके क्या-क्या आउटकम्स हैं, इसको लेकर के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक इंक्वायरी कर रही है और इंक्वायरी करने के बाद में जैसी ही इंक्वायरी की रिपोर्ट आती है वो वहां पर डिसीजन लिया जाएगा सरकार के द्वारा कि Telegram को बैन किया जाए या कि नहीं। क्या सारे मैटर्स हैं, क्यों आखिर इस तरह की बात अचानक से सामने आ गई, इसको लेकर के हम लोग पहले बात कर लेते हैं, फिर जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर वो मिस्ट्री महिला कौन है जो कि Telegram के सीईओ की गिरफ्तारी में जिनको, जिनकी भूमिका मानी जा रही है। तो इन सारे पहलुओं पे हम लोग अभी बात करेंगे। आप देख सकते हैं Telegram के सीईओ साहब का इमेज और दूसरा Telegram का जो आप सिंबल देखते होंगे उस इमेज को। अब जरा एक के बाद एक घटनाक्रम को हम लोग देखते हैं। देखिए हुआ यह है, पहले तो आप ये न्यूज अच्छे से पढ़ लें। The Indian government has been investigating Telegram for its alleged use in criminal activities. यही ध्यान रखना है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन्वेस्टिगेट कर रही है Telegram का तथाकथित क्रिमिनल एक्टिविटी के में प्रयोग का, लाइक Extortion एंड Gambling. ये समझ रहे हैं, Extortion और Gambling जैसी क्रिमिनल एक्टिविटीज में Telegram की भूमिका को देखते हुए इस पर बैन करने का विचार कर रही है। This investigation follows the arrest of the Telegram CEO Pavel Durov. जी हां, ये Pavel Durov के अरेस्ट के बाद किया जा रहा है। और आखिर Pavel Durov का अरेस्ट कहां हुआ है, तो फ्रांस में ओवर सिमिलर कंसर्न, फ्रांस में इसी कंसर्न को लेकर के Telegram के CEO Pavel Durov का क्या हुआ, अरेस्ट हुआ है, जिसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विचार कर रही है कि क्या वह भी Telegram को बैन करे। Authorities are particularly interested in cases like the UGC NEET paper leak. A potential ban will be depend on investigation outcomes. जो जांच की रिपोर्ट आएगी उसी पर जो संभावित बैन होगा वह संभावित बैन की प्रक्रिया को देखा जाएगा। अब यहां पर आपको सोच लेना है कि Extortion और Gambling जैसी एक्टिविटी में तो इनकी संलिप्तता को लेकर के चेक किया ही जा रहा है। दूसरा क्या है कि जैसे अभी जो यूजीसी जो नीट पेपर लीक की जो खबर आई थी उसमें भी Telegram की भूमिका को लेकर के कि Telegram के मैसेजिंग जो ऐप सर्विसेज से इस तरह के पेपर स्प्रीड हुए थे, इसको लेकर के भी बात चल रही है।
अब आप दूसरा रिपोर्ट देखें, यहाँ आप देख सकते हैं according to the report the government is investigating Telegram over its alleged misuse in criminal activities such as extortion and gambling, जो भी बता रहा था। A government official said, adding the messaging app could be could even be banned depending on the probe's finding. जैसा प्रूब्स फाइंडिंग होगा उस तरह से रिपोर्ट कार्ड लिया जाएगा, जो भी हम लोग बात भी कर रहे थे। विभिन्न न्यूज पेपरों के ये खबर्स हैं। अब देखिए आगे, This comes just a day after Telegram CEO Pavel Durov, नाम याद रखना है, पावेल दुरोव Telegram के सीईओ हैं, was arrested in France. According to reports, France OFMIN, an office tasked with preventing violence against minors, had issued an arrest warrant for Telegram CEO in a preliminary investigation into alleged offenses including fraud, जालसाजी, drug trafficking, cyberbullying, organized crime and promotion of terrorism. इतने सारे मैटर में माना जा रहा है कि Telegram की भूमिका है। अब फिर से इस पर पढ़ लीजिए कि कौन-कौन सी भूमिका मानी जा रही है। Fraud, drug trafficking, cyber bullying, organised crime and promotion of terrorism. यह भी बात आ गई कि आतंकवाद के प्रमोशन देने में, आतंकवाद को प्रमोट करने में भी इसकी भूमिका मानी जा रही है। French authorities have reported concern about Telegram app modernisation policies and its alleged failure to prevent criminal activities. कहा जाता है कि फ्रेंच, अ, जो ऑफिसर्स थे उन्होंने इससे पहले Telegram को कई सारे रिपोर्ट्स भेजे थे जिसमें संतोषप्रद जवाब नहीं मिला था, और संतोषप्रद जवाब नहीं मिलने के बाद जब पावेल दुरोव को देखा गया फ्रांस में ले बुर्जे एयरपोर्ट पर, तो वहाँ उनको क्या किया गया, अरेस्ट किया गया। अब हम लोग आगे की खबर पर थोड़ा ध्यान रखते हैं। देखिएगा, the Paris prosecutor announced on August 26 that the investigation into Durov involves allegations of illicit transactions, अवैध लेन देन, चाइल्ड पोर्नोग्राफी। मैटर अब देखिए कैसे कैसे खुल रहा है, यानी इलिसिट ट्रांजैक्शन के साथ साथ child pornography, fraud and failure to provide information to authorities. जब अथॉरिटीज ने क्या मांगा, इनसे इंफॉर्मेशन इस रिगार्डिंग, रिगार्डिंग में मांगा, तो इनके द्वारा ऐसे इंफॉर्मेशन भी नहीं दिए गए। In responses Telegram reiterated its stance. Telegram में अपना वक्तव्य क्या रखा है, It is absurd to claim that a platform or its owner is responsible for the abuse of that platform. Telegram की तरफ से बात बताई गई कि ये कहना काफी बेतुका है या ये कथन काफी बेतुका है कि किसी प्लेटफॉर्म का दुरुपयोग जो है वह उसके स्वामित्व पर निर्भर कर रहा है। ये Telegram के द्वारा कहा गया है कि अगर किसी किसी प्लेटफॉर्म का, किसी सोशल साइट्स के प्लेटफॉर्म का अगर उसके यूजर्स मिसयूज कर रहे हैं तो उसके यूजर्स का मिसयूज जो है उसको लेकर के आखिर उसके ओनरशिप पर आप कैसे कोई क्लेम कर सकते हैं, कैसे कोई कंट्रोल कर सकते हैं। ये Telegram की तरफ से ऑफिशियल्स को न्यूज भेजा गया था, मैसेज भेजा गया था।
तो खास करके इतने सारे चार्जेस के बाद, एलिगेशंस के बाद में Telegram के सीईओ Pavel durov साहब को फ्रांस में गिरफ्तार किया गया। अब भारत में भी इन सारे चीजों की पड़ताल चल रही है कि क्या Telegram के इसमें संलिप्तता है, क्या Telegram इसमें बढ़ावा दे रहा है। तो इन्हीं सारी चीजों को लेकर के Telegram को बैन करने की बात सामने आई है। लेकिन आपको बत-, यह भी पता होना चाहिए कि Telegram जो है वह भारत में कई सारे एक्टिविटी में लिप्त है, जिसमें से एक है एजुकेशन सर्विसेज में। Telegram भारत में एजुकेशन सर्विसेज में भी काफी ज्यादा रोल प्ले कर रहा है, खास करके फ्री नोट्स प्रोवाइड करने में Telegram का एक अहम रोल है, जो रोल, अ, खास करके व्हाट्सएप से भी एडवांस फीचर्स जो Telegram ने अपने डाले, डेटा का लिमिटेशंस को जो वहां पर, अ, एक्सेस रखा गया कि भाई ज्यादा डेटा जो है ये अपना वहां पर कंट्रोल कर सकती है, तो इसको लेकर के Telegram भारत में काफी ज्यादा लोकप्रिय एक सोशल मैसेजिंग साइट्स के तौर पर बन चुका है। और ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अब देखना होगा डिसीजन कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या स्टेप लेती है। अब आपको मैं बता दूं कि pavel durov, एक जो मिस्ट्री वीमेन के बारे में कहा जा रहा है कि ये वही महिला है जिनके बारे में कहा जा रहा है, जिनका नाम है जूली बाबिलोवा। कहा जा रहा है कि यही pavel durov के साथ यात्रा कर रही थी और उनकी गिरफ्तारी के बाद इन महिला को देखा नहीं गया है। और यह भी कहा जा रहा है कि यही वो महिला है जूली बाबिलोवा जिनकी, जिन्होंने उनको लेकर के इनपुट शेयर की थी फ्रांस के ऑफिशियल्स के साथ, और उसके बाद उनकी गिरफ्तारी के बाद इनका कोई अता पता नहीं है। तो आप देख सकते हैं pavel durov के, अ, गिरफ्तारी में जो मिस्ट्री वीमेन है उनका नाम। अब बात करते हैं Telegram को लॉन्च कब किया गया दोस्तों। तो Telegram जो लॉन्च हुआ है ये 2013 में लॉन्च हुआ है। कब लॉन्च हुआ है? 2013 में, pavel durov के द्वारा और निकोलाई दुरोव के द्वारा। रशिया के हैं दोनों, ध्यान रखिएगा। The platform now boast 950 million users and increase from 550 million in 2022। 2022 में कोविड के पीरियड में देख लीजिए इतने यूजर्स क्या हो गए, 550 मिलियन यूजर्स इसमें बढ़ गए। आप इमेज देख सकते हैं निकोलाई दुरोव साहब का और pavel durov साहब का। इवन pavel durov को तो रशिया का मार्क जुकरबर्ग कहा जाता है। तो ये Telegram को लेकर के हैं। अगर Telegram पर कुछ ऐसे एलिगेशंस हैं तो Telegram के जो भी ऑफिशियल्स हैं उन्हें इसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सूचना देनी चाहिए, और अगर उसको वो रोक पाती है तो रोकने का उनको प्रॉमिस भी करना चाहिए, क्योंकि ठीक है कि Telegram नो डाउट कुछ पॉजिटिव कंटेंट को भी प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन अगर Telegram के साथ-साथ कुछ नेगेटिव, अ, चीजें भी शेयर होती हैं, खास करके टेररिज्म एक्टिविटी, खास करके चाइल्ड पोर्नोग्राफी टाइप का चीज, खास करके साइबर बुलिंग टाइप की चीज, तो इसको Telegram को सोचना पड़ेगा कि ये कतई सही नहीं है। तो ये सारी की सारी प्रक्रिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी जांच कर रही है।
और अभी इसकी बैन होने की कोई खबर नहीं आई है कि फाइनली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टेप ले लिया है बैन होने का। जैसे ही अगर बैन किया जाता है तो फिर हम लोग इसके बारे में रिपोर्ट आपके सामने ला करके रखेंगे। Thank you very much. ऐसे वीडियो के साथ फिर मिलेंगे आपके साथ अगले दिन। जय हिंद।